वेरी मच आदरणीय मंच और मेरे सामने बैठे हुए सम्मानित प्रबुद्ध जन, मैं थोड़ा सा RERA के बारे में बात करना चाहूँगा क्योंकि हाउसिंग सेक्टर की अगर हम बात करते हैं और अगर RERA की बात ना की जाए तो बात अधूरी रहती है। अगर रियल इस्टेट की बात करें तो रियल इस्टेट सेक्टर एग्रीकल्चर के बाद भारत में दूसरे नंबर का सेक्टर है एम्प्लॉयमेंट देने के मामले में। इसकी वजह से 250 और एंसिलरी इंडस्ट्री भी चल रही है। इतना इम्पोर्टेंट सेक्टर होते हुए भी पिछले 15-20 साल से हाउसिंग सेक्टर को जैसा काम करना चाहिए था वैसा उसने किया नहीं। पिछले 15-20 साल से जो होम बायर्स हैं उनका भरोसा इस इंडस्ट्री में वैसा नहीं रहा जैसा होना चाहिए था। इसमें जितना स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए था वो नहीं था। गुड गवर्नेंस की तो आप भूल ही जाइए। और अगर हम अफोर्डेबल हाउसिंग की बात करते हैं तो हमारा main focus middle income group और लोअर इनकम ग्रुप की तरफ रहता है। वैसे तो सभी लोगों के लिए अपना घर लेना एक लाइफ टाइम इन्वेस्टमेंट होता है सामान्यतया, लेकिन जो मिडिल इनकम ग्रुप हैं और जो लोअर इनकम ग्रुप हैं उनके लिए तो वास्तव में ये ज़िंदगी में एकमात्र समझौता होता है अपना घर लेना, और उसमें अपने पूरे जीवन की पूंजी वो लगा देते हैं। और अगर वो पूंजी फंस जाए या डूब जाए <laughs> तो समझ लीजिए उसके दुखों का फिर अंत नहीं होता। तो उसका भरोसा कैसे वापस लाया जाए? तो 2016 में जब the real estate regulation and development act 2016 ये जब आया तो अब धीरे-धीरे जो घर खरीदार हैं, खासतौर पे जो मिडिल इनकम ग्रुप के और लोअर इनकम ग्रुप के हैं, वो भरोसा वापस आने लगा है। और साथ ही साथ इंडस्ट्री जिसमें स्लम चल रहा था, उम्मीद है कि आने वाले दिनों में इसमें तेज़ी भी आएगी क्योंकि भरोसा भी लौटेगा। मैं केवल तीन बिंदुओं पर बात करूंगा अभी। एक तो बात करूंगा कि एप्लीकेबिलिटी कहां पर है, मैं ज़्यादा प्रोविजंस की बात नहीं करूंगा। दूसरे, RERA से होम बायर्स को बेनिफिट्स क्या होंगे उसकी बात करूंगा। और तीसरा, मैं यूपी में हूं तो यूपी RERA क्या कर रहा है, यूपी RERA में क्या काम चल रहे हैं उसकी बात करूंगा। सबसे पहले बात करते हैं एप्लीकेबिलिटी, यानी RERA कहां लागू है।
वो सभी एरियाज जो प्लानिंग एरियाज हैं, भारत में इनको अलग अलग नाम से कहा जाता है, उत्तर प्रदेश में हम इसको डेवलपमेंट एरिया कहते हैं। तो पहली बात थी जो प्रोजेक्ट्स डेवलपमेंट एरिया में आते हैं और जो डेवलपमेंट एरिया में आते हैं उनमें जिनका प्रोजेक्ट एरिया 500 स्क्वायर मीटर या उससे ज़्यादा है, या उस प्रोजेक्ट में जिनमें नंबर ऑफ यूनिट्स आठ या उससे ज़्यादा है, उन पर RERA लागू होता है। अर्थात अगर आप कहें प्लानिंग एरिया है ये तो मान लीजिए, अगर आप कहें कि साहब जो हमारा प्रोजेक्ट एरिया है लैंड वो 450 स्क्वायर मीटर है, क्या वो आएगा? तो हमने अभी एक लाइन सुनी, हमने कहा नहीं आएगा, लेकिन जैसे ही आपने कहा नंबर ऑफ यूनिट 10 है तो इसका मतलब आएगा। इन दोनों में से अगर एक भी कंडीशन ट्रू है तो उस पर RERA एप्लीकेबल होगा उस प्रोजेक्ट पे। ये तो हुई एप्लीकेबिलिटी। फिर RERA की वजह से होम बायर्स को फायदे क्या हैं? पहली बात तो ये है कि अभी तक पूरे देश में जो फ्लैट्स की बिक्री हो रही थी उसमें अलग अलग तरह के एरिया यूज हो रहे थे, कहीं बिल्टअप एरिया, कहीं सुपर एरिया, कहीं सुपर बिल्टअप एरिया, कहीं प्लिंथ एरिया, कहीं कारपेट एरिया, और कैलकुलेशंस का तरीका भी स्टैंडर्ड नहीं था। अलग अलग राज्य में अलग अलग ढंग से तो होता ही था, एक राज्य में भी कई कई तरीके से कैलकुलेशन हो रहा था, जिसकी जैसे मर्जी आती थी कैलकुलेशन कर लेता था। लेकिन अब अधिनियम में यह कह दिया गया है कि पूरे देश में जो फ्लैट्स की बिक्री होगी केवल एक ही एरिया होगा और वो होगा कारपेट एरिया। और कारपेट एरिया की गणना कैसे होगी वो भी अधिनियम में लिख दिया गया है। यानी अब ये इसका मानकीकरण हो गया, पूरे देश में फ्लैट्स की बिक्री केवल और केवल कारपेट एरिया के हिसाब से होगी और वो कारपेट एरिया का कैलकुलेशन वैसे ही होगा पूरे देश में जैसा अधिनियम में लिखा गया। एक तो ये स्टैंडर्डाइजेशन हो गया। एक और बात अक्सर जो होम बायर्स शिकायत किया करते थे, डिफॉल्ट हो जाने की स्थिति में, डिफॉल्ट दोनों का हो सकता है, बिल्डर या प्रमोटर का भी डिफॉल्ट हो सकता है अगर उसने देर में घर दिया या उसने अपना बिजनेस बंद कर दिया या और कोई कई चीज़ें हो सकती हैं डिफॉल्ट के मामले में। और अलॉटी का भी डिफॉल्ट हो सकता है, यानी अलॉटी ने अगर देर से पेमेंट किया तो डिफॉल्ट के मामले में इंटरेस्ट देने के मामले में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं थी। अलॉटी से तो लिया जाता था 18 परसेंट पीनल इंटरेस्ट अगर अलॉटी का डिफॉल्ट हो जाए, लेकिन बिल्डर्स ऐसा नहीं करते थे, वो काफ़ी कम रेट पे पीनल इंटरेस्ट देते थे। तो अब अधिनियम में यह कह दिया गया है दो बातें कि rate of interest in case of default वो सेम होगा, अर्थात अगर एलॉटी का डिफॉल्ट होता है तो जिस रेट से बिल्डर पे करेगा, और अगर बिल्डर का डिफॉल्ट होता है तो जिस रेट से एलॉटी पे करेगा वो रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम होगी, अलग-अलग नहीं होगी। और क्या होगी? वो वही होगी जो राज्य सरकार अपने नियमों में प्रिस्क्राइब कर देगी। तो हमारे राज्य उत्तर प्रदेश में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट डिफॉल्ट की स्थिति में प्रिस्क्राइब किया गया है वो है एमसीएलआर ऑफ एसबीआई, अर्थात marginal cost lending rate of State Bank of India plus one percent. ये रेट ऑफ इंटरेस्ट बदलता रहता है, तो ये आप एसबीआई की वेबसाइट पे देख सकते हैं कि आज क्या चल रहा है। आज लगभग आठ परसेंट के आसपास है। तो अगर आज की डेट में अगर कोई डिफॉल्ट होता है तो दोनों पक्ष जो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करेंगे एक दूसरे को वो होगा एट प्लस वन अर्थात नौ परसेंट के आसपास। तो ये तो हुई रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात। आप अखबारों में पढ़ते रहे हैं, गौतम बुद्ध नगर में, दिल्ली में, गाजियाबाद में, लखनऊ में भी बहुत से प्रोजेक्ट्स में जो होम बायर्स हैं बरसों हो गए और वो दर दर की ठोकर खा रहे हैं, उनके लाखों रुपए डूबे पड़े हैं और वो इधर से उधर भाग रहे हैं। अब ऐसा नहीं होगा। क्यों हुआ ऐसा? हुआ ऐसा कि बहुत सारे प्रमोटर्स ने जो पैसे लिए एलॉटी से, उन पैसों को जिस प्रोजेक्ट के लिए पैसे लिए गए थे उनमें खर्च नहीं किए, कहीं और खर्चा कर दिया। फॉर एग्जाम्पल, किसी दूसरे शहर में जाकर कोई डिग्री कॉलेज खोल दिया, इंजीनियरिंग कॉलेज खोल दिया, कोई दूसरा व्यापार शुरू कर दिया या अपना लैंड बैंक बढ़ाना शुरू कर दिया। जिस प्रोजेक्ट के लिए पैसा लिया था उसमें खर्चा नहीं किया, अर्थात डाइवर्जन हो रहा था। अब RERA आने के बाद ऐसा नहीं होगा, क्योंकि RERA में यह कह दिया है कि हर प्रोजेक्ट के लिए हर प्रमोटर को एक सेपरेट अकाउंट खोलना होगा, हर प्रोजेक्ट के लिए एक अलग से अकाउंट, और जो भी रिसीवेबल होंगे उसका 70% उस खाते में जमा होगा और उसका खर्चा जो 70% इसमें जमा हुआ है केवल लैंड और कंस्ट्रक्शन में खर्च होगा, अन्य किसी मद में खर्चा नहीं होगा। अर्थात प्रोजेक्ट का पैसा जिस काम के लिए लिया गया है उसी काम में प्रयोग किया जाएगा, नो डाइवर्जन अलाउड। अगर कोई प्रमोटर फॉल्स प्रोमिसेस करता है, झूठे वायदे करता है, किताब में कुछ लिखा जो उसका ब्रोशर था और वास्तव में वो नहीं दिया, या जो मॉडल अपार्टमेंट दिखाया वैसा नहीं बनाया, अगर झूठे वादे किए हैं तो उस दशा में RERA आने के बाद से अलॉटी को या होम बायर को यह अधिकार है कि वो अपना पूरा इन्वेस्टमेंट प्रेस्क्राइब इंटरेस्ट जो मैंने अभी बताया M C L R plus one percent उसके हिसाब से वापस मांग सकता है और अगर नहीं मिलता है तो RERA में कंप्लेंट कर सकता है, यूपी RERA उन्हें दिलाएँगे और दिला रहे हैं। अर्थात अब कोई झूठे वादे नहीं होंगे, जैसा कहा वैसा करना होगा। एडवांस पेमेंट जो पहले लिया जाता था, pre registration payment, pre booking payment, ये सब चीजें अब गुजरे जमाने की बातें हो गई RERA आने के बाद से, अब ये सब नहीं हो पाएगा। पहली बात कि RERA में रजिस्ट्रेशन से पहले किसी प्रकार का विज्ञापन नहीं छप सकता, किसी प्रकार का एसएमएस किसी को नहीं भेजा जा सकता, व्हाट्सएप मैसेज नहीं भेजा जा सकता, किसी को इनवाइट नहीं किया जा सकता कि अपने घर पे बुला लिया कि साहब एक पार्टी रखी और वहां पे अपने प्रोजेक्ट के बारे में बताना शुरू किया और प्री रजिस्ट्रेशन अमाउंट ले ली, नहीं होगा ये। जब तक RERA में रजिस्ट्रेशन नहीं होगा किसी प्रकार की डायरेक्ट या इनडायरेक्ट मार्केटिंग उस प्रोजेक्ट के बारे में नहीं हो सकती। अगर होती है और RERA के संज्ञान में आती है तो कठोर कार्रवाई की जाती है। और साथ में यह भी कह दिया गया, जो एडवांस पेमेंट लिया जाता है किसी भी प्रोजेक्ट में किसी होम बायर से अपार्टमेंट की कॉस्ट के 10% से अधिक तब तक नहीं ले सकते जब तक कि एग्रीमेंट ना हो जाए, एग्रीमेंट फॉर सेल एग्रीमेंट ना हो जाए। और वो जो एग्रीमेंट सेल जो पहले हुआ करते थे वो नहीं होगा। अक्टूबर 2018 में एक मॉडल एग्रीमेंट फॉर सेल आ गया है, वो वन साइडेड नहीं है, अधिनियम के अनुसार अनुसार बैलेंस्ड है। जब तक वो नहीं हो जाएगा 10% ऑफ the cost से एक रुपया भी ऊपर अब प्रमोटर नहीं ले सकते। अब कुछ लोग कहते हैं कि साहब हमने पोजीशन ले लिया, उसके तीन साल बाद बिल्डिंग में क्रैक आ गया या कोई और डिफेक्ट आ गया, तो अधिनियम में यह कह दिया गया है कि कब्जा लेने के पांच साल के अंदर अगर किसी प्रकार का कोई स्ट्रक्चरल डिफेक्ट आता है या वर्कमैनशिप की कमी होती है, अगर पांच साल के अंदर ऐसा होता है तो प्रमोटर की डिफेक्ट लायबिलिटी होगी। अर्थात जैसे पांच साल के भीतर अगर कोई होम बायर प्रमोटर को ये शिकायत करता है कि मेरे अपार्टमेंट में ये प्रॉब्लम है, तो शिकायत करने के अगले तीस दिन के अंदर बिना कुछ चार्ज किए प्रमोटर को उसे ठीक करना होगा। ये पांच साल की डिफेक्ट लायबिलिटी है।
अगर पोजीशन देने में डिले होता है, पोजीशन देने में डिले होता है, कहा गया था कि हम आपको तीन साल में घर दे देंगे, हो गए छह साल, सात साल, तो अलॉटी को या होम बायर को ये राइट दे दिया गया है। उसमें दो तीन राइट है। अलॉटी चाहे तो प्रोजेक्ट में अब रहे डिले होने की स्थिति में, और अगर अलॉटी चाहे तो प्रोजेक्ट से बाहर जा सकता है। अगर वो प्रोजेक्ट से बाहर जाने का निर्णय लेता है तो total investment with prescribed interest ये लेने का उसे अधिकार है। RERA आने से पहले ऐसा नहीं होता था, उसका काफी पैसा काट लिया जाता था और बची खुची रकम उसे लौटाई जाती थी। अब ऐसा नहीं होगा, कंप्लीट टोटल पैसा जितना इन्वेस्टमेंट किया है विद इंटरेस्ट मिलेगा अगर पोजीशन देने में विलंब होता है तो। इसके अलावा बहुत जगह शिकायतें आती थी कि साहब बहुत दिनों बाद पता लगा कि टाइटल में डिफेक्ट है, घर लिए हुए पंद्रह साल हो गए, एक रात में आधी रात में बुलडोजर आकर घर के सामने खड़ा हो गया। आपने महाराष्ट्र वगैरह के कई केसेस सुने होंगे ऐसे, हम किसी प्रोजेक्ट का नाम नहीं लेंगे। अब ऐसा नहीं हो पाएगा। At the time of registration promoter को अपने लीगल टाइटल के बारे में बताना होगा, अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। इतना ही नहीं, अगर फिर भी ऐसा हो जाता है पोजीशन लेने के बाद चाहे जितना समय हो गया हो, वो लिमिटेशन से बाहर नहीं है, चाहे जितना समय बीत गया हो, अगर पता लगता है कि इसका डिफेक्ट, टाइटल में डिफेक्ट था, तो होम बायर कॉम्पनसेशन के लिए अप्लाई कर सकता है। कॉम्पनसेशन में भी कोई लिमिट नहीं है, कॉम्पनसेशन की भी कोई लिमिट नहीं है। प्लॉट की कॉस्ट का दुगना तिगुना भी कॉम्पनसेशन मिल सकता है। कॉम्पनसेशन का प्रोविजन है अगर टाइटल में डिफेक्ट पाया जाता है पोजीशन लेने के कितने साल बाद भी, वो जो समय सीमा है वो लिमिटेशन एक्ट से बार्ड नहीं है। इसके अलावा right to information, right to information के लिए कोई राइट टू इंफॉर्मेशन में एप्लीकेशन नहीं देनी पड़ेगी सूचना का अधिकार में। इसमें built in right to information है, बिल्ट इन, पूरा अधिनियम ही डिस्क्लोजर्स का अधिनियम है। अब ये पूरी कोशिश की गई है RERA एक्ट में कि यूनिफॉर्मिटी ऑफ इंफॉर्मेशन हो, अर्थात जितनी इंफॉर्मेशन अपने प्रोजेक्ट के बारे में प्रमोटर या बिल्डर को है, लगभग उतनी ही इंफॉर्मेशन होम बायर को भी हो। ये पहली बार हुआ है RERA आने के बाद से। यूनिफॉर्मिटी ऑफ इंफॉर्मेशन, सूचना की एक रूपता, प्रोजेक्ट के बारे में दोनों पक्षों को बराबर सूचना हो।
इसके अलावा establishment of authority for grievance redressal, सभी राज्यों में RERA का गठन। RERA का मतलब हुआ रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी। अगर किसी प्रकार की ग्रीवेंस है, जो चीज़ें मैंने आपको बताई, इसके अलावा भी है, मैंने बहुत संक्षेप में बताया, अगर इस प्रकार की कोई शिकायत आती है तो आप RERA में अप्लाई कर सकते हैं, अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। उत्तर प्रदेश में इसका कार्यालय है काला काकर हाउस में। काला काकर हाउस में जहां राज्य नियोजन संस्थान का कार्यालय है, जिस बिल्डिंग में, उसी बिल्डिंग में यूपी RERA का भी ऑफिस है। आपको वहां जाने की भी आवश्यकता नहीं है। प्रयास यही है कि हमारे किसी नागरिक को RERA के कार्यालय में न जाना पड़े। सब कुछ ऑनलाइन है, आपकी कंप्लेंट ऑनलाइन है, रिड्रेसल ऑनलाइन है, सब कुछ ऑनलाइन है। आगे कोर्ट क्या करने वाली है ऑनलाइन के बारे में वो भी अभी बताता हूँ। अगर आपको शिकायत है तो आप यूपी RERA dot in इस पर आप जा सकते हैं, वहाँ लॉगिन करके आप अपनी कंप्लेंट दर्ज करा सकते हैं। बहुत नॉमिनल फीस है, एक हज़ार रुपये का शुल्क, वो भी आपसे ऑनलाइन लिया जाता है और उसके बाद टाइम बाउंड मैनर में आपकी ग्रीवेंस का रिड्रेसल किया जाता है। अब मैं अंत में थोड़ा सा यूपी, यूपी के बारे में आपको बता दूं, यूपी RERA में क्या एक्टिविटीज हो रही हैं वर्तमान में। यूपी RERA ने एक अभिनव प्रयास किया है कि जो नंबर ऑफ कंप्लेंट्स है, पहले थोड़ा आपको आंकड़ा बता दूं, फिर बताऊं प्रयास क्यों किया गया है। अभी तक जो रजिस्टर्ड प्रोजेक्ट हैं पूरे उत्तर प्रदेश में, अ, दो हज़ार सात सौ नब्बे प्रोजेक्ट रजिस्टर्ड हैं और जो एजेंट्स का रजिस्ट्रेशन हुआ है तीन हज़ार छः सौ बयालीस और जो कंप्लेंट आई हैं पूरे उत्तर प्रदेश की अब तक तेईस हज़ार नौ सौ इक्यानवे कंप्लेंट अब तक आ गई हैं और सत्रह हज़ार के लगभग कंप्लेंट्स का निस्तारण भी हो गया। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि इन कंप्लेंट्स में से अस्सी परसेंट कंप्लेंट्स केवल एनसीआर रीजन की है और एनसीआर रीजन में भी जो आठ जनपद आते हैं, सभी जगहों की कंप्लेंट नहीं है। उस अस्सी परसेंट में जो कंप्लेंट है उसमें से भी मैक्सिमम कंप्लेंट ग्रेटर नोएडा और नोएडा की है, उस अस्सी परसेंट का जो अस्सी परसेंट है। और अब तक जिन प्रोजेक्ट को यूपी RERA ने डिफॉल्टर घोषित किया है उनकी संख्या है सड़सठ, सड़सठ, जिसमें से तिरसठ प्रोजेक्ट गौतम बुद्ध नगर के हैं, लखनऊ के तीन प्रोजेक्ट हैं और एक प्रोजेक्ट मथुरा का है। अब आपने देखा कि नंबर ऑफ कंप्लेंट्स हैं तेईस हज़ार नौ सौ इक्यानवे अब तक और ये लगातार संख्या बढ़ रही है। हालांकि गौतम बुद्ध नगर की ही ज़्यादा है, लखनऊ की उतनी नहीं है। तो ये प्रयास किया गया कि आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की कोई व्यवस्था की जाए, तो एक कंसिलिएशन फोरम बनाया गया है और उसमें बहुत लोग आ रहे हैं, दोनों तरफ से अप्लाई किया जा सकता है, प्रमोटर की तरफ से भी और होम बायर की तरफ से भी, कि साहब इसमें हम कंसिलिएशन चाहते हैं, तो उसमें कंसिलिएशन की कार्रवाई की जाती है। RERA की ओर से follow up of the project किया जा रहा है, अर्थात जो टाइमलाइन आपने दी है, जो टारगेट्स दिए हैं, जो क्वार्टरली टारगेट्स दिए हैं फ़िज़िकल फाइनेंशियल, RERA उनको लगातार फॉलो कर रहे हैं और वो देख रहे हैं कि जो फ़िज़िकल फाइनेंशियल टारगेट दिए गए हैं वो अचीव किए जा रहे हैं अथवा नहीं, ताकि जो टाइमलीनेस ऑफ़ द प्रोजेक्ट है वो लगातार मेंटेन की जा सके। कंप्लायंसेस एंड एग्जीक्यूशंस, जो आदेश यूपी RERA द्वारा दिए जाते हैं उसमें जो समय सीमा दी गई है उसके पंद्रह दिन तक RERA देखता है कि साहब इसमें कंप्लायंस हुआ या नहीं हुआ। उसके बाद एग्जीक्यूशन की कार्रवाई शुरू होती है जिसमें रिकवरी सर्टिफिकेट इत्यादि जारी किया जाता है, आरसी इत्यादि की कार्रवाई होती है। इसके अलावा बहुत लोग कहते हैं, शिकायत करते हैं कि साहब ये अनरजिस्टर्ड प्रोजेक्ट है, इसको रजिस्टर्ड होना चाहिए था। तो ये नागरिकों के लिए एक ऐप भी विकसित किया गया है और वेबसाइट पर भी है। अगर आपको लगता है कोई ऐसा प्रोजेक्ट आपके शहर में चल रहा है जिसे RERA में पंजीकृत होना चाहिए लेकिन वो पंजीकृत नहीं है, आप उसकी फ़ोटो खींचिए और ऐप पर उसी समय आप पोस्ट कर दीजिए, उसका थोड़ा विवरण दीजिए, ऐप पे पोस्ट कर दीजिए, RERA उसकी जांच करता है और जो आवश्यक कार्रवाई हो वो करता है। अब तक लगभग साढ़े तीन सौ मामले ऐसे आ चुके हैं। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात मैंने अभी कोर्ट के बारे में कहा, RERA कोर्ट के बारे में, तो अभी दो मई से, सॉरी तीन फरवरी से, तीन फरवरी से एक इंटीग्रेटेड कंप्लायंस मैनेजमेंट मॉड्यूल लागू कर दिया गया है, जिसको RERA ने ई कोर्ट कहा, इलेक्ट्रॉनिक कोर्ट, यानी ई कोर्ट सेटअप कर दिया गया है। अब जो भी कंप्लेंट दर्ज हो रही हैं वो ई कोर्ट मॉड्यूल में दर्ज हो रही हैं और दो मार्च से जो जिस प्रकार की सुनवाई अब तक होती रही है वो बंद हो जाएगी, केवल ई कोर्ट मॉड्यूल पर ही सुनवाई होगी। और ये हमारे नागरिकों के लिए बहुत अच्छा है, प्रमोटर के लिए भी बहुत अच्छा है। RERA के कार्यालय में पहले दो तीन बार आना पड़ता था, तीसरी बार में जो आदेश हो पाता था। अब दोनों पक्षों को केवल एक बार आना पड़ेगा। ई कोर्ट मॉड्यूल में ये खासियत है कि सब कुछ इलेक्ट्रॉनिकली होता रहेगा। अंत में जिस दिन बहस होनी है केवल एक बार आना होगा और उसी दिन ऑर्डर रिजर्व हो जाएगा और साइट पे अपलोड कर दिया जाएगा। इसके अलावा सेक्टर को प्रमोट करने के लिए unified single window system for real estate sector, इसके लिए RERA काम कर रहा है। और जितनी प्रकार की जो क्लियरेंसेज होती हैं रियल एस्टेट में, RERA द्वारा ये प्रयास किया जा रहा है सिंगल विंडो सिस्टम के माध्यम से हमारे जो प्रमोटर्स हैं उनकी शिकायत रहती है कि जो सरकारी विभागों में कुछ उनको परेशानी होती है क्लियरेंसेज में, आने वाले दिनों में वो परेशानी दूर हो जाएगी, सिंगल विंडो सिस्टम अपना काम करेगी। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपसे कहा था कि जो फंड डाइवर्जन की बात थी उसके लिए सेपरेट अकाउंट खोला गया है, तो बहुत से लोग उसका अनुपालन नहीं करते हैं, अधिकांश लोग कर रहे हैं। फिर भी RERA ने मॉनिटरिंग के लिए concurrent audit of separate account project के लिए व्यवस्था की है। उसके लिए चार्टेड अकाउंटेंट्स का एक पैनल बनाया गया है और समय-समय पर यूपी RERA डिफरेंट प्रोजेक्ट्स का ऑडिट अपने पैनल के चार्टर्ड अकाउंटेंट से करवाते हैं और ये सुनिश्चित करते हैं कि उसका डाइवर्जन ना हो। अंत में मैं केवल ये कहूँगा कि RERA के आने के बाद से होम बायर्स का भरोसा इस फील्ड में लौटने लगा है और उत्तर प्रदेश के जो होम बायर्स हैं वो कहने लगे हैं कि यूपी RERA है तो भरोसा है। Thank you very much. Thank you.